मेरा नाम है अब्दुल वसीम, रुसेला रियल्टी से मैं प्रेजेंट कर रहा हूँ नोबल स्काई, अब तक का mumbra का most premium and luxury product। काम चालू है ऑलरेडी, आठ महीने हो गए काम चालू होके। One B H K two B H K configuration है, थर्टी एट लाख से ऑनवर्ड से स्टार्ट होता है। बैंक ब्याज सूद इंटरेस्ट वगैरह की लोन की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। लेक फेसिंग अपार्टमेंट है, ट्वेंटी फाइव स्टोरी है। मोर इन्फॉर्मेशन के लिए नीचे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कीजिए। Thank you.
कौसा देवरीपाडा की नजीब मुल्ला की प्रचार सभा में मौलाना कैसर रजा का भाषण, गिनाई नजीब नाम की खूबियां।
आप छह महीने बाद बच्चों जाइए उधर, आपको नई स्कूल, नया पेंट, नए दरवाजे, नया रंग, नई टॉयलेट खूबसूरत, आपको लगेगा कि हमारी स्कूल भी माशाअल्लाह बाजू में रेडियंट के जैसी। कभी वो अल्लाह ने इधर फिक्र किया कि यहाँ के बच्चे यहाँ से निकलते मांस होटल नहीं जाते, नीचे से सीधा आगे जाते हैं, वहां से पेट्रोल पंप निकलते हैं, पेट्रोल पंप के इधर से रास्ता क्रॉस करते हैं, फिर तालाब के इधर आते हैं, कौसा तालाब से फिर चल के स्कूल के इधर जाते हैं, कम से कम आप तीन से साढ़े तीन किलोमीटर चलते हैं।
अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। ऐ अल्लाह, हमें सीधे रास्ते पर चला। मेरी इस्लामी बहनें, मैं देख रहा हूँ इस वक्त आज यहाँ पे ख़वातीन माँ बहनों की एक बहुत अच्छी खासी तादाद है और ज़्यादातर नकाब पोश हैं। ऐसी सभाओं में आने के बाद भी अगर आपको अपने मजहबी मर्यादा याद है तो हमारी तरफ से आपको सलाम। यहाँ आने के बाद मैंने देखा कि नौनिहाल बच्चों ने नजीब भाई नजीब भाई का नारा लगाया। मैंने ये भी देखा कि नौजवान भाइयों ने नजीब साहब को गुलदस्ते और हार माले शाल पेश किया। मैंने ये भी देखा कि बहुत सारी बहनों ने, माओ ने भी अपनी तरफ से नजीब साहब को हदिये मोहब्बत गुलदस्तों की शक्ल में पेश किया।
मैंने ये भी देखा कि चार पांच मस्जिदों की अजान की आवाज़ यहाँ आई तो स्टेज की कार्रवाई बंद रही और बार बार ये होता रहा, अभी अजान हो रही है, अभी अजान हो रही है। ये सब मैं देखता रहा, आपने भी देखा होगा। देखिए, अल्लाह ताला हमें और आपको सीधे रास्ते पर चलाए। हर नमाज में हम लोग अल्लाह से यही कहते हैं, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। हमें उसी के साथ रहना चाहिए जो हमें सीधे रास्ते पर लेके चलता हो। जाहिर सी बात है कि कोई भी इंसान, चाहे जिस मजहब का हो, जिस मुल्क का हो, चाहे जहां का रहने वाला हो, उसके लिए ज़रूरी है कि वो सच्चे रास्ते को चुने, सही रास्ते का इंतखाब करे, सही रास्ते का चुनाव करे। यहाँ इलेक्शन का माहौल है। हमारे डॉक्टर मुमताज़ साहब बीस सालों से हमारा इनका बहुत ही करीबी राब्ता है, मेरे दिल मेरी रूह से इनका ताल्लुक है। हम लोग कोई सियासी आदमी नहीं है, लेकिन हमारे भाई जनाब मुमताज़ साहब ने कहा कि मौलाना साहब, नजीब साहब कौम की सुधार के लिए, कौम के अंदर रोशनी लाने के लिए मैदान में आए हैं। मैं चाहता हूं कि हौसला अफजाई के लिए दो चार मिनट का वक्त आप निकालें। मैंने एक बहुत लंबा सफर किया, यहां पहुंचा, डॉक्टर साहब से राब्ता हुआ। इस वक्त मैं आपके सामने हूं। जब मैं रास्ते में था तो मैं नजीब, ये जो शब्द नजीब है, मैं नजीब का माना तलाश रहा था कि नजीब का माना क्या होता है, वो मैं आपके जहन में डालना चाहता हूं। नजीब का माना क्या होता है? लुगत में, डिक्शनरी में जो माना बताती है, जो तमाम मानी का इंसाइक्लोपीडिया है, रेख्ता के अंदर लिखा हुआ है, बावकार को नजीब कहते हैं, होशियार को नजीब कहते हैं, बाकिरदार को नजीब कहते हैं, बाशियार को नजीब कहते हैं। और किताबों में लिखा है कि अल्लाह के नेक बंदों में जो औलिया अल्लाह की जमात है, उसमें भी एक पोस्ट है, उस पोस्ट पर जो जाता है उसको भी नजीब कहते हैं। मैं ये नहीं कहता ये जो नजीब साहब आपके दरमियान इलेक्शन में उतरे हुए हैं, मैदान अमल में आए हैं, ये किसी मकाम पर फाइज है, लेकिन मैं बड़ी जिम्मेदारी के साथ ये बात कहना चाहता हूं कि लुगत माँ बाप ने बताया था, बुजुर्गों ने बताया था, जब घर में बेटी पैदा हो नाम अच्छा रखो, जब घर में बेटा पैदा हो नाम अच्छा रखो। अगर अच्छा नाम रखोगे तो अच्छे नाम का जो असर होता है वो बेटों पर भी आता है, बेटियों पर भी आता है। इसलिए अगर घर में औलाद पैदा हो उसका सही नाम का इंतखाब करो, सही नाम का चुनाव करो। अगर नजीब साहब का नाम अच्छा है तो इनका काम भी अच्छा होना चाहिए। मैं नजीब साहब से, इनकी पार्टी के लोगों से भी ये कहना चाहता हूं, ये बहनों का ये बहनों का प्यार, ये बच्चों ये बच्चों की उम्मीदें जो आपसे वाबस्ता हैं, आपके समाज में आने के बाद मैंने जो आपका एहतराम देखा है, हमें यकीन है कि जनाब नजीब साहब को अल्लाह तबारक व तआला जब उस मकाम पर पहुंचा देगा तो यही जज्बा जो इस गरीब बस्ती में आकर के इन लोगों ने अपने आगोश मोहब्बत में आपको समेटा है, इसको आपको याद रखना है और इन गरीबों के कदम से कदम मिला करके, इनकी आवाज में आवाज मिला करके आपको हमेशा चलते रहना। जनाब राजन दादा साहब, जनाब असद असद आजमी साहब अभी अपने नगमात से आपके दिमाग को झंझोड़ रहे थे, बहुत अच्छा उनका फन है। जनाब राजू अंसारी साहब जिनकी यहाँ मेहनतें बार बार बयान हो रही हैं, ये सब आप लोग अगर सच्चाई के लिए खड़े हैं तो एक बार बहुत मजबूती के साथ अपने दिल में ये वादा कर लीजिए, हम अगर यहाँ पर आए हैं तो सच का साथ देने आए, हम अगर यहाँ पर पहुंचे हैं तो सच्चाई का साथ देने पहुंचे हैं। जनाब नजीब साहब, मैं आपसे कहना चाहता हूं, हम तो नजीब साहब को नहीं जानते थे, हम तो आपको जानते थे। जब मैंने मैगजीन निकाला, जब मैंने आर्टिकल लिखा बम्बई के अखबारों में, बम्बई की प्रिंट मीडिया में जब हमारे आर्टिकल छपते रहे, उत्तर प्रदेश की मीडिया में जब हमारे आर्टिकल छपते रहे, उस जमाने से हमने आपको बहुत करीब से देखा है, बहुत करीब से जाना है। अगर एक सच्चा आदमी, एक अच्छा आदमी, एक बेहतर आदमी, अच्छी विचार विचारधारा का आदमी अगर किसी के साथ खड़ा हो जाए तो साबित हो जाता है। एक नेक इंसान अगर किसी इंसान का साथ दे रहा है तो यकीनन उसने उसको बहुत करीब से जांचा होगा, परखा होगा, जाना होगा, तब आके उसके बगल में खड़ा है। और हजारों अवाम के सामने अगर नजीब साहब के लिए जनाब मुमताज साहब जैसे लोग वोट मांग रहे हैं तो ये जिम्मेदारी है जनाब मुमताज साहब की कि एक अच्छे आदमी के लिए वो वोट मांग रहे हैं और आपको एक अच्छे आदमी की तरफ बुला रहे हैं। ये जनाब नजीब साहब के दरमियान में आने के बाद मुझे ये महसूस हो रहा है कि जनाब नजीब साहब के लिए लोगों के दिलों में बड़ी मोहब्बतें हैं, बहुत ही उनके ताल्लुक से उनका बड़ा बड़ा मान सम्मान है। देखिए, सियासत कोई बुरी चीज़ नहीं, सियासत एक अच्छी चीज़ है, सियासत एक बेहतर चीज़ है। इसके ज़रिया आप समाज में सुधार ला सकते हैं, इसके ज़रिया गरीबों के दर्द को आप कम कर सकते हैं। आज हमारा मुल्क इस बात, हमारे मुल्क में इस बात की ज़रूरत है, अच्छे लोग मैदान में आवें, मुल्क का ख्याल करें, मुल्क की तरक्की का सबब बने, अवाम की अच्छाई का सबब बने, इस बात की ज़रूरत है। हम इससे ज़्यादा और कुछ नहीं कह सकते, बस इसके ये आखिरी मेरा जुमला है कि आप सब लोग अच्छे रास्ते पर चलें, सच्चे रास्ते पर चलें, नेक रास्ते पर चलें। आप जिस भी मजहब के मानने वाले हैं, चाहे जिस भी मजहब को आप मानते हो, लेकिन हमेशा इंसानियत को अपने सबसे आगे रखें। एक इंसान अगर परेशान है, आपका पड़ोसी अगर परेशान है, तो आप कोई मजहब ना देखें, कोई धर्म ना देखें। एक इंसान परेशान है, उसकी परेशानी को हल करना, उसकी परेशानी का समाधान करना, ये आपका सबसे पहला फरीजा है, ये आप पर सबसे पहले लागू होता है। उसकी परेशानी को आप हल करें। और सियासत या राजनीतिक किसी मजहब के लिए नहीं होती है, ये इंसानियत के लिए होती है, मुल्क की तरक्की के लिए होती है। हम ऐसे लोगों को सलाम पेश करते हैं जो इंसानियत के सांचे में ढले हैं, जिनकी दिलों में मुल्क से वफादारी, मुल्क की मोहब्बत और मुल्क की हमदर्दी जिनके दिलों में बसी हुई है, रची हुई है। हम ऐसे लोगों की कद्र करते हैं। इन्हीं चंद शब्दों पर मैं अपनी बात को ख़त्म करता हूं और उम्मीद करता हूं कि आने वाले वक्त में इंशाअल्लाह सच्चाई का बोलबाला होगा, सच्चाई का जो है सर बुलंद होगा, सच्चाई का झंडा लहराएगा, सच्चाई का परचम बुलंद होगा। और जब सच्चाई का परचम बुलंद होगा तो आप अपने दोनों हाथों को, अगर झंडा ना मिले, अपने दोनों हाथों को परचम बना लेना और कह देना सच्चाई का बोलबाला हो गया और झूठाई का मुंह काला हो गया।